उत्तर प्रदेश के जनपद संभल में कुछ दिनों पहले पुलिस ने मुठभेड़ के दौरान एक बदमाश को गिरफ्तार किया था। मुठभेड़ में हुई क्रॉस फायरिंग के दौरान एक पुलिसकर्मी और बदमाश के पैर में गोली लग गई, जिनको उपचार के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया था। घायल बदमाश उपचार के दौरान मौका देखकर पुलिस कस्टडी से फरार हो गया। इस घटना में पुलिस वालों की लापरवाही सामने आने के बाद एसपी ने एक्शन लेते हुए ड्यूटी पर तैनात तीन पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया है। फिलहाल फरार बदमाश की तलाश में जुटी टीमें लगा दी गई है। दरअसल 9 मार्च को बहजोई थाना इलाके के चोपा शोभापुर गांव में बदमाशों ने एक परिवार को गन पॉइंट पर लेकर घर से लाखों रुपए की डकैती की घटना को अंजाम दिया था। 17 मार्च को बहजोई थाना पुलिस ने थाना इलाके के टिकड़ा रोड पर मुठभेड़ के दौरान डकैती की घटना को अंजाम देने वाले गैंग के मुख्य बदमाश चांद बाबू को गोली लगने से घायल होने के बाद गिरफ्तार कर लिया था, जिसके बाद घायल बदमाश चांद बाबू को संभल जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया था। 18 मार्च को बहजोई थाना पुलिस के दरोगा सत्येंद्र कुमार और दो सिपाही बदमाश चांद बाबू का एक्सरे कराकर जिला अस्पताल से डिस्चार्ज कराकर ले जाने की तैयारी में थे, लेकिन इसी बीच चांद बाबू अस्पताल से फरार हो गया। अस्पताल से बाहर जाते समय वो सीसीटीवी में कैद हो गया। इसके बाद संभल पुलिस ने फरार बदमाश को पकड़ने के लिए टीम में गठित कर कार्रवाई में जुट गई है। Pratham TV news India के लिए जनपद संभल से शहजाद सैफी की रिपोर्ट।